जब तक तू यहाँ है हम तेरा कहा मानेंगे Devara. Devara को मारने के लिए सिर्फ सही समय ही नहीं, सही हथियार भी मिलना चाहिए।
तो फाइनली दोस्तों इंडिया ही नहीं बल्कि दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर रिकॉर्ड्स की भरमार लगा चुकी Jr Ntr की फिल्म Devara आज अपने दूसरे दिन भी बॉक्स ऑफिस पर ऐतिहासिक कमाई कर रही है। और दोस्तों आज की कलेक्शंस के साथ ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट हो रही है या फिर हो रही है फ्लॉप, ये इस वीडियो में हम जानेंगे और बात करेंगे दोस्तों कि क्या ये फिल्म इंडियन सिनेमा की बिगेस्ट ग्रोसर बनेगी या नहीं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर आप भी Jr Ntr के डाहट फैन से हिंदी में इस फिल्म को देखने के लिए एक्साइटेड है और जानेंगे दोस्तों कि इस फिल्म ने हिंदी, तेलुगु, तमिल, कन्नड़ा और मलयालम भाषा में कितने करोड़ की कमाई कर ली है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इंडियन सिनेमा के यंग टाइगर और man of masses junior NTR की एक एक्शन इमोशनल ड्रामा फिल्म है Devara, जिसे कि इंडियन बॉक्स ऑफिस पर कल लगभग 6000 स्क्रीन पर रिलीज किया गया है। दोस्तों लगभग 20,000 से ज्यादा शो पर रिलीज होने वाली Devara को तेलुगु, हिंदी, तमिल, कन्नड़ और मलयालम भाषा में ग्रैंड रिलीज किया गया, जहां पर दोस्तों इस फिल्म को ऑडियंस की तरफ से आउटस्टैंडिंग रेस्पॉन्स मिलता हुआ नजर आया। Jr Ntr दोस्तों फिल्म में आपको वारा और Devara दो बेहतरीन कैरेक्टर्स में नजर आने वाले हैं। फिल्म में दोस्तों उनका एक्शन, उनकी डायलॉग डिलीवरी और फिल्म के विजुअल्स आउटस्टैंडिंग है। तो वहीं दोस्तों विलन के तौर पर फिल्म में आपको Saif Ali Khan भी इंप्रेस करते हुए नजर आने वाले हैं। लेकिन दोस्तों यहां पर Jahnvi Kapoor का रोल छोटा है, लेकिन दोस्तों फिल्म में काफी खूबसूरत नजर आई है। बता दें चले दोस्तों आपको कि इंडियन बॉक्स ऑफिस पर रिलीज होने वाली इस फिल्म का डायरेक्शन किया है Kortala Shiva ने, जो कि इससे पहले मिर्ची और कई सारी बेहतरीन ब्लॉकबस्टर फिल्में दे चुके हैं। और अब दोस्तों Jr Ntr के साथ उनकी फिल्म Devara भी इंडियन बॉक्स ऑफिस के साथ साथ दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर एक ऐतिहासिक ओपनिंग लेने में कामयाब रही। अगर बात की जाए दोस्तों यहाँ पर इस फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस की, तो दोस्तों बताते चले आपको कि Devara जिसे कि इंडियन बॉक्स ऑफिस पर 6000 स्क्रीन पर रिलीज किया गया, इस फिल्म की एडवांस बुकिंग ही इंडियन बॉक्स ऑफिस पर अपने पहले दिन के लिए लगभग 60 करोड़ रुपए के आंकड़े को पार कर चुकी थी, जो कि इंडियन बॉक्स ऑफिस पर इस साल रिलीज होने वाली किसी भी तेलुगु सिनेमा की फिल्म के लिए वन ऑफ द बिगेस्ट थी। साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म ने हैदराबाद जैसी सिटी में तो सलार और कल्कि जैसी बड़ी फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस को भी पीछे कर दिया है। अमेरिकन बॉक्स ऑफिस पर भी दोस्तों इस फिल्म को काफी अच्छा रेस्पॉन्स मिलता हुआ नजर आया और दोस्तों इसी से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि Ntr की फैन फॉलोइंग अमेरिका में भी कितनी तगड़ी है। दोस्तों अमेरिकन बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म ने सिर्फ प्रीमियर में ही तीन मिलियन डॉलर के आंकड़े को छुआ, जो कि एक तरह से 25 करोड़ रुपए का कलेक्शन होता है। और दोस्तों जहां इंडियन फिल्में और बॉलीवुड फिल्में 20 करोड़ रुपए की ओपनिंग लेने में तरस रही है, तो वहीं दोस्तों अमेरिकन बॉक्स ऑफिस पर Jr Ntr की इस फिल्म ने 25 करोड़ रुपए तो सिर्फ प्रीमियर से ही कमा लिए।
लेकिन अगर बात की जाए इस फिल्म के world wide box office collections की तो दोस्तों बताते चले आपको कि लगभग 1600 स्क्रीन पर तेलुगु भाषा में रिलीज होने वाली इस फिल्म ने तेलुगु बॉक्स ऑफिस पर हिस्टोरिकल कमाई की, जिसमें दोस्तों इस फिल्म के कलेक्शंस सिर्फ हैदराबाद से 20 करोड़ रुपए के आंकड़ों को टच करने में कामयाब रहे। वाइजैग से दोस्तों ये फिल्म साढ़े चार करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई करने में कामयाब रही, जबकि दोस्तों आंध्र प्रदेश और तेलंगाना दोनों ही स्टेट्स को मिलाकर इस फिल्म का अपने पहले दिन का जो नेट Box office collection निकल कर आया है वो सत्तर करोड़ रुपए के आंकड़े को सिर्फ तेलुगु बॉक्स ऑफिस पर टच करने में कामयाब रहा। तेलुगु ग्रॉस बॉक्स ऑफिस पर भी दोस्तों इस फिल्म को ऑडियंस की तरफ से काफी अच्छे रिव्यूज मिलते हुए नजर आए। सुपरस्टार Jr Ntr की फैन फॉलोइंग और दोस्तों उनके तगड़े एक्शन सीक्वेंसेस को देखने के लिए सुबह चार बजे से भीड़ देखी गई और यही वजह है दोस्तों कि इस फिल्म ने अपने पहले ही दिन ऑल इंडिया ग्रॉस पर तेलुगु भाषा में सतहत्तर करोड़ रुपए कमाए। हिंदी में भी दोस्तों इस फिल्म को अपने पहले दिन एक्सपेक्टेशन से ज्यादा अच्छी ओपनिंग मिलती हुई नजर आई और हिंदी में दोस्तों इस फिल्म के मॉर्निंग में जहां शो कम ऑक्यूपेंसी के साथ ओपन हुए थे, लेकिन दोस्तों आफ्टरनून और इवनिंग में इस फिल्म की ऑक्यूपेंसी हिंदी में भी काफी अच्छी ट्रेंड करती हुई नजर आई। हिंदी के दो स्टार्स यानी कि दोस्तों Saif Ali Khan और Janhvi Kapoor की वजह से भी दोस्तों ये फिल्म हिंदी में अपने पहले ही दिन साढ़े आठ करोड़ रुपए के ग्रॉस आंकड़े को टच करने में कामयाब रही है और इसी के साथ सिर्फ दो ही भाषाओं में इस फिल्म का जो कलेक्शन है वो पिचासी करोड़ रुपए के आंकड़े को टच कर चुका था। लेकिन अगर बात की जाए यहाँ पर इस फिल्म के तमिल, कन्नड़ा और मलयालम भाषा के कलेक्शंस की, तो दोस्तों इन तीनों ही भाषाओं को मिलाकर इस फिल्म ने अपने पहले दिन 100 करोड़ रुपए के आंकड़े को सिर्फ इंडियन ग्रॉस बॉक्स ऑफिस पर टच किया है। और इसी के साथ दोस्तों तेलुगु सिनेमा में प्रभास के बाद Jr Ntr इकलौते स्टार बन चुके हैं जिनकी दो फिल्मों ने इंडियन ग्रॉस बॉक्स ऑफिस पर 100 करोड़ रुपए के आंकड़े को टच किया। इससे पहले दोस्तों Jr Ntr की फिल्म ट्रिपल आर ने दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर और इंडियन ग्रॉस बॉक्स ऑफिस पर 100 करोड़ रुपए से बड़ी ओपनिंग ली थी। लेकिन अगर बात की जाए यहाँ पर इस फिल्म के वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस की, तो दोस्तों बता चले आपको कि ऑडियंस की तरफ से इस फिल्म को खूब पसंद किया जा रहा है। फिल्म का एक्शन, फिल्म का क्लाइमैक्स और पोस्ट इंटरवल सीन काफी अच्छा है, जिसमें आपको Jr Ntr का शानदार एक्शन देखने को मिलेगा। यही वजह है दोस्तों कि ये फिल्म ओवरसीज बॉक्स ऑफिस पर भी पसंद की गई और अमेरिकन बॉक्स ऑफिस पर दोस्तों इस फिल्म के अपने पहले दिन और प्रीमियर के डे के कलेक्शंस को मिलाकर 35 करोड़ रुपए की ओपनिंग नहीं। यूके बॉक्स ऑफिस पर दोस्तों इस फिल्म ने प्रीमियर और पहले दिन के कलेक्शंस मिलाकर साढ़े तीन करोड़ रुपए कमाए हैं। ऑस्ट्रेलियन बॉक्स ऑफिस पर दोस्तों इस फिल्म के कलेक्शंस साढ़े चार करोड़ रुपए के रहे हैं। तो वहीं दोस्तों न्यूजीलैंड से ये फिल्म अपने पहले दिन साठ लाख रुपए की ओपनिंग लेने में कामयाब रही है। गल्फ कंट्रीज और ओवरऑल ओवरसीज कलेक्शंस मिला दिए जाए तो दोस्तों इस फिल्म ने अपने पहले ही दिन सैंतालीस करोड़ रुपए की ओपनिंग सिर्फ ओवरसीज बॉक्स ऑफिस से ली है और इसी के साथ दोस्तों ये फिल्म एक सौ सैंतालीस करोड़ रुपए की हिस्टोरिकल ओपनिंग लेने वाली तेलुगु सिनेमा की एक और बड़ी ब्लॉकबस्टर बन चुकी है।
जी हां दोस्तों, लगभग 200 करोड़ रुपए के बजट से बनने वाली Devara Part 1 ने अपने पहले ही दिन अपनी बॉक्स ऑफिस पर रिकवरी ओवरसीज से कर ली है और दोस्तों ये फिल्म ओवरसीज में अपने पहले ही दिन एक हिट फिल्म साबित हो चुकी है। लेकिन अगर बात की जाए इंडिया की तो दोस्तों इंडिया में इस फिल्म को हिट होने के लिए कम से कम 250 करोड़ रुपए की कमाई करनी है और इस फिल्म ने अपने पहले दिन 100 करोड़ रुपए की ओपनिंग इंडियन बॉक्स ऑफिस पर ली है। आज इस फिल्म का दोस्तों बॉक्स ऑफिस पर दूसरा दिन है। यह फिल्म दोस्तों आज अपने दूसरे दिन भी इंडियन बॉक्स ऑफिस पर काफी अच्छा ट्रेंड करती हुई नजर आ रही है, जहां दोस्तों इस फिल्म को तेलुगु बॉक्स ऑफिस पर अपने दूसरे दिन के लिए 26 करोड़ रुपए से ज्यादा की एडवांस मिल चुकी है। तो वहीं दोस्तों हिंदी में इस फिल्म की आज की जो एडवांस है वो 2.5 करोड़ रुपए से ज्यादा की है। तमिल, कन्नड़ और मलयालम भाषा को मिलाकर दोस्तों इस फिल्म की आज अपने दूसरे दिन की एडवांस 30 करोड़ रुपए से ज्यादा की हो चुकी है और यही वजह है दोस्तों कि ये film Indian gross box office पर आज अपने दूसरे दिन भी लगभग 65 से 70 करोड़ रुपए के आंकड़े को टच करने वाली है। तो वहीं दोस्तों बात की जाए वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस की तो दोस्तों ओवरसीज में भी इस फिल्म के आज के कलेक्शंस काफी अच्छा ट्रेंड करते हुए नजर आ रहे हैं। ये फिल्म दोस्तों आज दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर लगभग 90 से 95 करोड़ रुपए के आंकड़े को छू लेगी और इसी के साथ सिर्फ दो ही दिनों में 235 से 240 करोड़ रुपए की कमाई दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर कर चुकी होगी। दोस्तों बताते चले आपको कि ये फिल्म आज अपने दूसरे दिन हिंदी बॉक्स ऑफिस पर भी काफी अच्छा ट्रेंड कर रही है। मॉर्निंग से ही दोस्तों इस फिल्म को हिंदी में देखने के लिए ऑडियंस की भीड़ सिनेमाघरों में देखने को मिल रही है। लेकिन दोस्तों आफ्टरनून और इवनिंग में इस फिल्म के आज कई सारे शो हिंदी में भी हाउसफुल होते हुए नजर आ रहे हैं। ये फिल्म दोस्तों आज हिंदी में अपने दूसरे दिन 10 करोड़ रुपए तक के आंकड़े को टच करती हुई नजर आ रही है। यानी कि दोस्तों इस फिल्म के आज अपने दूसरे दिन के कलेक्शंस में एक ग्रोथ देखने को मिल रही है। लेकिन दोस्तों तेलुगु बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म के आज अपने दूसरे दिन के कलेक्शंस 50 करोड़ रुपए तक के आंकड़े को टच कर रहे हैं। दो दिनों में दोस्तों इस फिल्म के कलेक्शंस हिंदी बॉक्स ऑफिस पर लगभग 18 करोड़ 50 लाख रुपए के हो चुके होंगे और दोस्तों ये फिल्म हिंदी में अपने बॉक्स ऑफिस की रिकवरी जल्द ही कर चुकी होगी। तो वहीं दोस्तों तेलुगु में भी ये फिल्म अपने शुरुआती दो ही दिनों में लगभग 120 करोड़ रुपए के आंकड़े को टच कर रही है। World wide box office collections की बात की जाए तो दोस्तों वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म 240 करोड़ रुपए तक के आंकड़े को आज छूने वाली है और दोस्तों ये फिल्म जैसे ही 350 करोड़ रुपए की कमाई दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर करेगी, ये फिल्म दोस्तों बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित होगी। फिलहाल में दोस्तों इस फिल्म को लेकर ऑडियंस के बीच में अच्छी एक्साइटमेंट है। Jr NTR की ये फिल्म दोस्तों इंडियन बॉक्स ऑफिस पर दो पार्ट में बनने वाली है और दोस्तों पहला पार्ट जिस तरह से ऑडियंस को पसंद आ रहा है, उम्मीदें हैं दोस्तों कि इस फिल्म का सेकंड पार्ट भी इसी तरह की शानदार कमाई दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर करेगा। आपको दोस्तों क्या Jr NTR की इस फिल्म के सेकंड पार्ट का इंतजार है या नहीं, हमें अपनी राय कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और दोस्तों बॉक्स ऑफिस बॉलीवुड और Devara से जुड़ी सभी बड़ी अपडेट्स के लिए आपके अपने चैनल Review Bazaar को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।